नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दर्शकों, इस चैनल के माध्यम से मैं आपके सामने हर बार नए टोटके लेकर उपस्थित होती हूँ। वो है टोटके जिन टोटकों को करने के बाद आप किसी को भी आसानी से अपने वश में कर सकते हैं, अपने दुश्मन से अपने मनचाहे कार्य करवा सकते हैं, साथ ही शत्रु से छुटकारा भी पा सकते हैं। ये मंत्र बहुत ही अचूक होते हैं, ये उपाय बहुत ही अचूक होते हैं जो मैं आपको बताती हूँ। तो चलिए आज मैं आपको एक और ऐसा उपाय, एक और ऐसा टोटका बताती हूँ जिसको करने के बाद आप किसी को भी बहुत आसानी से अपने वश में कर सकते हैं। आज मैं आपको जो टोटका बताने जा रही हूँ वो टोटका है सेब और लौंग के द्वारा किया जाने वाला टोटका। जी हाँ, आपको इस टोटके को करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी सेब की और लौंग की। आपको करना क्या है, आपको ले लेने हैं सेब, एक सेब लेना है आपको और आपको लेनी है पांच लौंग। ये लेने के बाद आपको इन दोनों चीज़ों को गंगा जल से धोकर शुद्ध कर लेना है। इनको गंगा जल से धोकर शुद्ध कर लेने के बाद आपको आगे क्या करना है ये मैं आपको बताती हूँ, लेकिन इससे पहले आप ये जान लीजिए कि जब आप इस टोटके को करें तो आपके आसपास कोई नहीं होना चाहिए। साथ ही आप इस टोटके को करते समय अपने मन में ये पूर्ण विश्वास रखें कि आपको इस टोटके को करने के बाद पूरी तरीके से लाभ प्राप्त होगा। अब मैं आपको बताती हूँ आपको सेब और लौंग का करना क्या है। आपको सेब के अंदर पांच लौंग गाड़नी है और प्लस का साइन बनाना है। उससे पहले आप एक मार्कर ले लें और उस मार्कर से जिस भी व्यक्ति को अपने वश में करना चाहते हैं उसका नाम सेब के ऊपर लिख दें। नाम लिखने के बाद पांच जो लौंग है उनसे प्लस का साइन बनाएं, यानी कि तीन लौंग आपको ऐसे लगानी है और एक लौंग इधर और एक लौंग इधर लगानी है, तो बन जाएगा प्लस का साइन। उसके बाद आपको लौंग के नीचे लिखना है अपना नाम, यानी कि ऊपर उस व्यक्ति का नाम जिसको आप वश में करना चाहते हैं, बीच में लगाना है प्लस का साइन जो लौंगों के द्वारा लगेगा, मार्कर से साइन नहीं बनाना है। उसके बाद आपको नीचे लिखना है अपना नाम। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब आप लौंग से प्लस का साइन बनाएंगे तो आपको एक मंत्र का उच्चारण करना होगा। और एक और मैं चीज़ आपको बता दूं, ये जो मंत्र होते हैं ये गुरु माता जी द्वारा सिद्ध किए जाते हैं, सिद्धियों से प्राप्त किए जाते हैं। आपको करना क्या है, आपको नाम लिखने के बाद जब आप लौंग गाड़ेंगे तो मंत्र का उच्चारण करना है। वो मंत्र मैं आपको बता देती हूँ, ओम क्लीम ह्रीं चामुंडाय विच्छे। जी हाँ, मंत्र को एक बार और ध्यान से सुन लीजिएगा, ओम ह्रीं क्लीम चामुंडाय विच्छे, इस मंत्र का आपको उच्चारण करना है। और मंत्र का उच्चारण करने के बाद आपको उस सेब को सारी रात रखना है, यानी कि सारी रात अपने पास रखना है। और ये उपाय मात्र आपको पूर्णिमा के दिन ही करना है, क्योंकि चांद तो और भी दिन निकलते हैं, लेकिन पूर्णिमा के दिन यदि आपने ये टोटका कर लिया तो आपके सामने इसका जो परिणाम आएगा वो बहुत ही अच्छे तरीके से आएगा, यानी कि ये उपाय किसी भी तरीके से विफल नहीं होगा और आपको इस उपाय को करने के बाद सफलता हासिल होगी। आप जब उस सेब को अपने पास रख लेंगे, उस सेब को अपने पास आपको सारी रात रखना है और उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं। उसके बाद आप सूर्य उदय होने तक उस सेब को अपने पास रखें और सूर्य उदय होने के बाद उस व्यक्ति का ध्यान करते हुए उस सेब को ले जाकर आपको अपने घर के आसपास कहीं बहते जल में प्रवाह कर देना है। यदि बहता जल आपके घर के आसपास नहीं है तो आपको पीपल के पेड़ के नीचे उसको गाड़ देना है। यदि आपने ऐसा कर लिया तो वह व्यक्ति पूर्ण रूप से आपके वश में हो जाएगा। तो आपसे फिर मुलाकात होगी, आपको फिर बताएंगे कि कौन से अचूक टोटके आप इस्तेमाल करके अपने सभी प्रकार के कार्य बना सकते हैं। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।